हमारे देश में जब हम किसी के पैर छूते हैं तो एक आशीर्वाद अक्सर हमें मिलता है, चिरंजीवी भव, अर्थात तुम्हारी आयु लंबी हो। परंतु कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनके देह की आयु भले लंबी नहीं होती, परंतु अपने कृतित्व के द्वारा वे अपने यश की आयु का इतना विस्तार कर लेते हैं कि युगों युगों तक उनकी प्रतिष्ठा बढ़ती ही रहती है। आज हम एक ऐसे ही महान व्यक्तित्व की चर्चा करने वाले हैं जिन्होंने मात्र 35 वर्ष की अल्पायु में ही इस धरती को अलविदा कह दिया, परंतु उनके जाने के 135 वर्ष बाद भी उनकी प्रतिष्ठा, उनके यश, उनके मान, उनके सम्मान, उनकी कीर्ति और उनकी ख्याति में रंच मात्र की भी कमी नहीं आई है। आज हम भारतीय साहित्याकाश में चंद्रमा के समान अपनी साहित्यिक आभा और शीतलता बिखेरने वाले भारत के इंदु अर्थात भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन परिचय प्राप्त करेंगे। वह काल था 1850 का और तारीख थी 9 सितंबर, जब बनारस के एक समृद्ध परिवार में पिता बाबू गोपाल चंद्र को एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई और उस बालक का नाम रखा गया हरिश्चंद्र। उनके पिता भी एक प्रतिष्ठित कवि थे और गिरधर दास नाम से रचना किया करते थे। उनके द्वारा रचित नहुस नाटक हिंदी का शुरुआती नाटक माना जाता है। इतना तो स्पष्ट है कि बालक हरिश्चंद्र को साहित्य रचने की प्रेरणा उनके पिता से ही मिली थी और पाँच वर्ष की अवस्था में जब भारतेंदु ने एक दोहा रचकर अपने पिता को सुनाया तो पिता गोपाल चंद्र ने बहुत प्रसन्न होकर अपने पुत्र को सुकवि होने का आशीष दे दिया। वह दोहा था, लय ब्योड़ा ठाढ़े भये श्री अनिरुद्ध सुजान, बाणासुर की सैन को हनन लगे भगवान। बालक हरिश्चंद्र का बचपन बहुत दुखों से भरा था। पाँच वर्ष की अवस्था में ही माता के आंचल की शीतल छाया उनसे रूठ गई और विमाता का आगमन घर में हो गया। पर विधाता को इतने से भी संतोष नहीं हुआ और नौ वर्ष की अवस्था में ही पिता का साया भी उनके सर से विदा हो गया। इस प्रकार छोटी सी उम्र में ही दुखों का पहाड़ उठाने के कारण भारतेंदु जल्द ही परिपक्व हो गए। भारतेंदु बचपन से ही प्रतिभावान और कुशाग्र बुद्धि के बालक थे। उनकी अध्ययन क्षमता तो अद्वितीय थी ही, साथ ही उनकी स्मरण शक्ति भी बेजोड़ थी। बचपन में ही उन्होंने केवल स्वाध्याय के बल पर कई भाषाएं सीख लीं। संस्कृत, मराठी, बंगला, गुजराती, पंजाबी, उर्दू और अंग्रेजी का ज्ञान उन्होंने कम आयु में ही प्राप्त कर लिया था। उस समय बनारस में राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद अच्छे साहित्यकार थे। उनसे भारतेंदु का संबंध गुरु शिष्य के समान था। यदि आप हिंदी साहित्य के अध्येता हैं तो आपको पता होगा कि हिंदी गद्य के विकास में राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद का महत्वपूर्ण योगदान था और वे काशी से बनारस अखबार का प्रकाशन किया करते थे।
भारतेंदु ने बनारस के क्वींस कॉलेज में नामांकन कराया था, परंतु उन्होंने शिक्षा घर पर ही स्वाध्याय के द्वारा प्राप्त की। भारतेंदु के जीवन में प्रेम की कलियाँ तब चटकी जब चौदह वर्षीय किशोर हरिश्चंद्र का विवाह मन्नी देवी से हुआ और तभी से कवि हृदय भारतेंदु की काव्य सरिता का अविरल प्रवाह प्रारंभ हुआ, जो जीवन पर्यंत हिंदी साहित्य वाटिका को अभिसिंचित करता रहा। भारतेंदु की मेधा और स्मरण शक्ति को प्रमाणित करने वाली एक घटना बहुप्रचलित है। जब भारतेंदु 18 वर्ष के थे तब पंडित शीतला प्रसाद त्रिपाठी ने जानकी मंगल नाटक लिखा था और बनारस में उसका मंचन होने वाला था, पर ऐन मौके पर लक्ष्मण का किरदार निभाने वाले पात्र की तबीयत बिगड़ गई। ठीक उसी समय भारतेंदु ने स्थिति संभाली और मात्र आधे घंटे में लक्ष्मण का पूरा संवाद याद कर लिया। इस प्रकार हिंदी के प्रथम नाटक का सफलतापूर्वक मंचन हुआ। भारतेंदु सच में अद्वितीय थे। सुनकर आश्चर्य होगा, परंतु मात्र 18 वर्ष की उम्र में अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में उन्होंने कविवचन सुधा नामक पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ कर दिया था और इस पत्रिका ने लोकप्रियता का कीर्तिमान स्थापित कर दिया। इसकी लोक लोकप्रियता इतनी बढ़ी कि इसे मासिक से पाक्षिक और फिर साप्ताहिक कर दिया गया। इसके बाद 1873 में हरिश्चंद्र मैगजीन और 1874 में स्त्री शिक्षा के लिए बाला बोधिनी नामक पत्रिका उन्होंने निकाली। 1877 में हिंदी वर्धिनी सभा के आमंत्रण पर भारतेंदु प्रयाग गए और एक ही दिन में वहाँ उन्होंने हिंदी भाषा की उन्नति पर अंठावन दोहों का पद्यात्मक व्याख्यान तैयार करके सुनाया, जिसके बाद सभी विद्वानों ने मुक्त कंठ से भारतेंदु की विद्वत्ता का लोहा माना। और आज भी जब कभी हिंदी या मातृभाषा के उत्थान की चर्चा होती है तो भारतेंदु का एक दोहा सबों की जुबान पर मिलता है, निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति के मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं के शूल। भारतेंदु के व्यक्तित्व के विषय में कहा जाता है कि वे कलयुग के कन्हैया थे। अंबिका दत्त व्यास ने उनके व्यक्तित्व का चित्रण करते हुए कहा, लंबा कद, इकहरा बदन, न अत्यंत कृश न मोटा ही, आंखें कुछ मोटी, नाक सुडौल, कान कुछ बड़े, जिन पर बालों की लंबी लटें बल खाती थीं, उन्नत ललाट जो उनके भाग्य का द्योतक था। दूर से लोग इनकी मधुर कविता सुनकर आकृष्ट होते थे और समीप आकर श्याम सुंदर घुंघराले बालों वाली मधुर मूर्ति देखकर बलिहारी होते थे। और वार्तालाप में इतने मधुर, इनके मधुर भाषण, नम्रता और शिष्ट व्यवहार से वंशवध हो जाते थे। भारतेंदु हरिश्चंद्र बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। एक अच्छे कवि, कलाकार, नट, लेखक, वक्ता, पत्रकार, आलोचक, समाज सुधारक, देशभक्त, अनुवादक, मौलिक कलाकार और पता नहीं क्या क्या थे।
कई भाषाओं की जानकारी तो इन्हें थी ही, साथ ही ये कई लिपियों में ही बहुत सुंदरता और सुगमता से लिख सकते थे। और भारतेंदु इतने अच्छे आशु कवि थे कि इन्होंने एक ही दिन में अंधेर नगरी नाटक पूरा कर लिया। भारतेंदु विद्वान थे, इसमें कोई दो मत नहीं, परंतु विद्वत्ता इनकी जिंदा दिली और मनोविनोद की प्रवृत्ति में कभी बाधा नहीं बनी। ताश शतरंज के वे शौकीन थे और हास्य व्यंग से भरी इनकी रचनाएं इस बात को प्रमाणित करती हैं कि भारतेंदु की हास्य वृत्ति अर्थात उनका सेंस ऑफ ह्यूमर कमाल का था। उनकी रचनाओं पर दृष्टि डालें तो आपको एक विशाल ग्रंथावली नजर आएगी। मौलिक नाटक, अनुदित नाटक, निबंध, कहानी, यात्रा वृत्तांत, आत्मकथा, उपन्यास, श्रृंगारी काव्य, प्रकृति चित्रण, राष्ट्रीय चेतना, हास्य व्यंग, नवजागरण, क्या क्या नहीं था उनकी रचनाओं में। मात्र 35 वर्ष की अल्पायु में उन्होंने जितना लिख डाला, कई लोग तो 70 वर्ष की अवस्था में पहुंचने के बाद तक उतना पढ़ भी नहीं पाते हैं। यदि भारतेंदु के नाम पर विचार करें तो बा, बाबू गोपाल चंद्र ने अपने बालक का नाम हरिश्चंद्र रखा था, परंतु इनके गुणों को देखते हुए पंडित रघुनाथ ने इन्हें भारतेंदु की उपाधि दी। पंडित सुधाकर द्विवेदी के शब्दों में, पूरे चांद में तो कलंक दिखाई पड़ता है, परंतु आप दूज के चांद हैं जिनके दर्शन को भी लोग पुण्य समझते हैं। पंडित रामेश्वर दत्त व्यास ने सार सुधा निधि पत्र में इन्हें भारतेंदु की उपाधि से अलंकृत करने का प्रस्ताव किया और सभी विद्वानों ने मुक्त कंठ से उसका समर्थन किया। भारतेंदु के अतिरिक्त इन्हें हिंदी, आधुनिक हिंदी का पितामह तथा नवजागरण का अग्रदूत जैसे उपनाम भी प्राप्त हैं। भारतेंदु गजलें लिखते हुए रसा उपनाम का प्रयोग किया करते थे। इस महान कवि को जीवन में यश, प्रतिष्ठा और सम्मान की प्राप्ति तो हुई, परंतु इनका अंतिम समय बहुत कष्टकर था। अपने अंतिम दिनों में भारतेंदु क्षय रोग अर्थात टीबी से पीड़ित थे और उसी बीमारी के कारण 6 जनवरी 1885 ईस्वी को रात्रि पौने दस बजे भारत का यह चंद्रमा सर्वदा के लिए अस्त हो गया। इस 35 वर्षीय युवा कलाकार ने 17 वर्ष के अल्प रचना काल में ही 175 से अधिक ग्रंथों की रचना करके मां हिंदी की साहित्यिक संपदा को समृद्ध करने का काम किया। इस महाकवि ने अपनी रचनाओं द्वारा हमें जो अनमोल ज्ञान राशि सौंपी है, उसके लिए पूरा हिंदी जगत भारतेंदु का ऋणी रहेगा और युगों युगों तक भारतेंदु का नाम सम्मान से लिया जाएगा। ऐसे महान कविवर के चरणों में हमारा शत शत नमन है।